आखिर Amitabh Bachchan ने जुबां खोली बीते हफ़्ते उन लोगों के बारे में जो उन्हें Black के लिए मिले National Award के फैसले के खिलाफ अदालत तक जा पहुँचे थे। ये Award था बिग बी के लिए बेहद अहम और मामला आखिर सुलझ गया और ये Award मिला Bachchan साहब को ही।
Amitabh Bachchan को 15 साल बाद National Award दोबारा मिला, लेकिन कई अड़चनों के बाद। दरअसल जूरी की एक मेंबर Shyamli Banerjee इस Award का सही हकदार Black के लिए Bachchan को नहीं, बल्कि Maine Gandhi Ko Nahi Mara के लिए Anupam Kher को मानती थी और अपनी बात मनवाने के लिए वो जा पहुँची अदालत के दरवाजे तक। लेकिन फाइनली इस Award पर Bachchan के नाम की ही मुहर लगी और Bachchan इसे खुश तो है, मगर सारे मामले से थोड़े से खफा भी।
ये तो वो जाने जो लोग ये करते हैं। हम तो यहाँ बैठे हैं पुरस्कार लेने के लिए। अगर उनको ऐसा लगा है कि मुझे पुरस्कार नहीं मिलना चाहिए और इसकी वजह से वो court गई हैं, तो ये वो जाने, कमेटी जाने, सरकार जाने। आ, हम तो केवल दर्शनार्थी हैं और अगर court ने ऐसा सोचा है कि वो ठीक नहीं है और कमेटी सोचती है कि मुझे पुरस्कार मिलना चाहिए तो हम उसको स्वीकार करते हैं।
अक्सर बिग बी किसी न किसी तरह के पॉलिटिकल झमेले में फंस ही जाते हैं, चाहे उनकी खेती की जमीन का विवाद को लेकर हो या फिर अभिषेक को मिले यश भारती Award को लेकर। और Bachchan को ऐसे विवादों से थोड़ी तकलीफ तो होती ही है।
कुछ अटकलें थी, मेरे ख्याल से court का कोई प्रोसीजर था जिसकी वजह से इसमें विलंब हो गया, लेकिन अभी मैंने देखा अखबारों में कि वो court प्रोसीजर जो है वो ख़त्म हो गया है और अभी अनाउंस हो गया है।
खुद को हमेशा कंट्रोवर्सी से दूर रखने वाले बिग बी ने सरकार द्वारा दिए जा रहे इस Award के लिए खुशी तो जताई, मगर अभी भी वो इंतजार कर रहे हैं कि इस Award की ऑफिशियल इंफॉर्मेशन उन्हें मिले।
जाहिर है कि जब ये पुरस्कार सरकार की तरफ से आता है तो उसकी एक अहमियत होती है। सरकार जब किसी एक इंसान को पुरस्कार देना चाहती है तो उसके अंदर एक प्रेस्टीज होती है, एक डिग्निटी होती है, उसका एक, एक अलग महत्व होता है। और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ सरकार को कि उन्होंने और उनकी कमेटी ने ऐसा समझा कि मैं इस लायक हूँ कि मुझे ये पुरस्कार दिया जाए। मैं कृतज्ञ हूँ उनका और आभार प्रकट करना चाहता हूँ। हालाँकि अभी मैं आपको बता दूँ, सरकार की तरफ से मुझे कोई आदेश नहीं मिला है।
लगता है Bachchan के घर में शादी से लेकर Award मिलने तक कुछ भी बिना कंट्रोवर्सीज के हो ही नहीं सकता और वो अक्सर इसका दोष देते आए हैं मीडिया को। और अब जब खबरें आ रही है ऐश्वर्या Bachchan के प्रेग्नेंट होने की, तो मीडिया की नजरें एक बार फिर होंगी Bachchan परिवार की तरफ। उषा मलासी, zoom, Mumbai.